हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं जो लास्ट क्लास में वैसे मैंने बताया था कि JAVA Program को कैसे कंपाइल करते हैं, कैसे एग्जीक्यूट कराते हैं, ठीक है। मैंने डायरेक्ट एक सिंपल प्रोग्राम लिखा था और मैंने कहा था कि उस सिंपल प्रोग्राम का एक्सप्लेनेशन हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग उसी प्रोग्राम को एक्सप्लेन कर रहे हैं सभी टर्म का, कि उस टर्म में प्रोग्राम में जो जो टर्म्स यूज किया गया था उसका मीनिंग क्या है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इस प्रोग्राम पे चलते हैं। ये था प्रोग्राम। फर्स्ट तो पॉइंट ये है कि आप जावा का जो भी प्रोग्राम देखते हैं उसमें सबसे पहले आपको फर्स्ट लाइन जो है वो क्लास मिलेगा, ठीक है। और आप जानते भी हो कि every Java programs must be written within class. Java में अगर एक सिंपल मैसेज को भी प्रिंट कराना है तो वो आपको क्लास के अंदर ही लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं क्लास सिंपल मैंने बनाया था, ठीक है। और यहाँ पे ये जो क्लास कीवर्ड आप देख रहे हैं, क्लास कीवर्ड स्पेसिफाई करेगा क्लास नेम को, ठीक है। तो क्लास नेम हमारा यहाँ पे सिंपल है, आप अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट आप कुछ भी नाम दे सकते हैं मीनिंगफुल क्लास का, ठीक है। और कोशिश करना चाहिए कि आप जावा में जितने भी प्री डिफाइंड क्लासेज होता है उसका फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल होता है और सबसिक्वेंट वर्ड का भी फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल होता है। सबसिक्वेंट वर्ड कहने का मतलब लगातार क्रमागत वर्ड। जैसे मैं एग्जांपल लेना चाहूंगा डेटा इनपुट स्ट्रीम, तो डेटा इनपुट स्ट्रीम में डी भी कैपिटल होगा और आई भी कैपिटल होगा, एस भी कैपिटल होगा, हो, होगा। लग रहा है डेटा इनपुट स्ट्रीम में तीन वर्ड है, ठीक है, तो तीनों वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल होगा। अगर एक सिंगल, सिंगल, क्लास है, जैसे मान लो कि स्कैनर, तो स्कैनर का केवल एस कैपिटल होगा। तो उसी तरह से यूजर डिफाइंड में भी रूल होना चाहिए कि अगर यूजर डिफाइंड भी आप क्लास का नाम दे रहे हैं तो फर्स्ट कैरेक्टर आप कैपिटल दीजिए और सबसिक्वेंट वर्ड का भी फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल दीजिए, ठीक है, ओके। तो कोई जरूरी नहीं है, लेकिन मैंने रूल के अनुसार मैंने बताया, ओके। तो यहाँ पर सिंपल एक हमारा क्लास है। अब यहाँ पे प्रश्न उठता है कि पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन क्या है। इसमें हम लोग को जानना होगा पब्लिक के बारे में, स्टेटिक के बारे में, ठीक है, वॉइड के बारे में। वैसे ही जावा का मेन मेथड है, जैसे सी में आप मेन फंक्शन यूज करते हो, ठीक है, सी प्लस प्लस में मेन फंक्शन यूज करते हो, और आप जानते हैं कि प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मेन फंक्शन से होता है, ठीक है।
तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये मैं बता दूं कि किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अगर वो कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन को सपोर्ट करता है तो अधिकतर प्रोग्रामिंग में मेन फंक्शन का नाम मेन जरूर होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी देख रहे हैं कि जावा का जो मेन मेथड यहाँ पर है, इसमें मेन लिखा हुआ है। आप वीबी डॉट नेट में भी देखेंगे सब main, C sharp dot net में भी देखोगे तो मेन लगा हुआ रहेगा, सी सी प्लस प्लस में भी main. Main is the name of main method, okay. अब यहाँ पे पब्लिक का मतलब क्या हुआ? पब्लिक एक एक्सेस स्पेसिफायर है, ठीक है, जो ग्लोबल एक्सेसिबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। मतलब public is a public is an access specifier that represents main method can be called anywhere. Main method को कहीं पे भी आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए इसके पहले पब्लिक लगा हुआ है। स्टेटिक, स्टेटिक का मतलब क्या हुआ? आप अगर सी प्लस प्लस पढ़े होंगे तो जिस फंक्शन के पहले आप स्टेटिक लगाते हो उसको कॉल करने के लिए ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का जरूरत नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटिक रिप्रेजेंट करता है कि main method can be called without creating an object. Main method को कॉल करने के लिए किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत नहीं है। और वॉइड जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है, ऑलरेडी आप सी सी प्लस प्लस में वॉइड यूज किए होंगे। जिस फंक्शन के पहले वॉइड लगा हुआ रहता है वो फंक्शन वैल्यू रिटर्न नहीं करता है, क्योंकि ये non return type data type है। तो सी सी प्लस प्लस का तो मेन फंक्शन वैल्यू रिटर्न करता भी है बाय डिफॉल्ट इंटीजर, लेकिन जावा का मेन मेथड वैल्यू रिटर्न नहीं करता है। मेन के पहले हमेशा वॉइड यूज करोगे, ओके। अब यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि मेन में यहाँ पे स्ट्रिंग और अर्ग्स आर्गुमेंट के रूप में, पैरामीटर के रूप में, ठीक है, एक एरे ऑब्जेक्ट पास किया गया है, ठीक है, स्ट्रिंग क्लास का। तो स्ट्रिंग क्लास का एरे ऑब्जेक्ट है तो मल्टीपल स्ट्रिंग वैल्यू को स्टोर करेगा। इसका यूज हम लोग करते हैं कमांड लाइन आर्गुमेंट में। आप तीन तरह का इनपुट सी में भी पढ़े होंगे, सी प्लस प्लस में भी पढ़े होंगे। एक कंपाइल टाइम इनपुट होता है, ठीक है, जो प्रोग्राम में वेरिएबल मैंने डिक्लेयर किया वहीं पे वैल्यू इनिशियलाइज कर लिया, ठीक है। एक रन टाइम इनपुट होता है जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने के बाद जो वैल्यू सप्लाई करते हो, और कमांड लाइन इनपुट होता है कि प्रोग्राम एग्जीक्यूट करते समय वैल्यू सप्लाई करना, that is called command line. तो जब जावा में कमांड लाइन आर्गुमेंट्स पढ़ोगे तो वहां पे हम इस अर्ग्स को यूज करते हैं, ठीक है। और कमांड लाइन के थ्रू जो भी इनपुट लेते हैं वो एज ए स्ट्रिंग होता है, इसलिए यहाँ पर स्ट्रिंग क्लास यूज किया गया है। और मल्टीपल वैल्यू सप्लाई करते हैं तो इसलिए यहाँ पे एरे का कॉन्सेप्ट है। तो इसको आप अभी आपको यूज नहीं करना है, इसको जब भी यूज करते हैं तो हम कमांड लाइन में, ओके। नेक्स्ट आप यहाँ पर देख रहे हो कि system dot out dot print L N, ठीक है, ये क्या है? तो जिस तरह से सी में प्रिंटिंग का काम आप प्रिंटफ के द्वारा करते हो, सी प्लस प्लस में सी आउट के थ्रू करते हैं करते हो, उसी तरह से जावा में कंसोल पे प्रिंट कराने के लिए हम लोग system dot out dot print L N use करते हैं, ओके।
तो अब यहाँ पे अगर अगर पूछा जाए कि सिस्टम क्या है, आउट क्या है, प्रिंट एलएन क्या है, तो मैं बता देना चाहता हूँ कि सिस्टम यहाँ पे प्री डिफाइंड क्लास है। और मैंने पहले भी बताया था कि जावा में जो भी एपीआई है, ठीक है, जितने भी क्लासेज हैं उसको एक पैकेज के अंदर रखा गया है। Package is a collection of class. सबसे पहले पैकेज, पैकेज के अंदर क्लास, क्लास के अंदर मेथड। तो सिस्टम हमारा यहाँ पे क्लास है और ये जावा डॉट लैंग पैकेज के अंदर है। और स्ट्रिंग भी हमारा यहाँ पे क्लास है जो जावा डॉट लैंग पैकेज के अंदर है, ठीक है। कैसे आप सी सी प्लस प्लस में हेडर फाइल को इंक्लूड करते हो, उस हेडर फाइल का कोई भी फंक्शन को एक्सेस करना हो तो उस हेडर फाइल को हैश इंक्लूड के द्वारा आप इंक्लूड कर देते हैं। उसी तरह से जावा में पैकेज का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो पैकेज, जब उस पैकेज का कोई भी क्लास अगर हम अपने प्रोग्राम में यूज करते हैं तो उस पैकेज को क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन आप कह सकते हैं कि सर आप यहाँ पे स्ट्रिंग क्लास भी है, सिस्टम भी क्लास है और ये जावा डॉट लैंग पैकेज में है, तो इस जावा डॉट लैंग पैकेज को क्यों नहीं इंपोर्ट किया गया? क्योंकि जावा का एक पैकेज है जो लैंग पैकेज, वो जावा का डिफॉल्ट पैकेज है, ठीक है, और सबसे लार्जेस्ट पैकेज है। उसको हम इंपोर्ट कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है, ऑप्शनल है। अगर पैकेज इंपोर्ट करना होगा तो सबसे ऊपर में हम लोग पैकेज को क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे। कैसे इंपोर्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे जस्ट इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर लिखेंगे फर्स्ट लाइन में import import Java dot lang dot star. Okay, import keyword है जिसके थ्रू पैकेज इंपोर्ट करते हैं। जावा डॉट लैंग हमारा यहाँ पर क्या है, पैकेज का नाम है। जावा को एज ए सुपर पैकेज कहा जाता है, ठीक है, और लैंग वहां पे सब पैकेज हुआ, ठीक है। और लैंग डॉट स्टार, स्टार कहने का मतलब यहाँ पे all classes of that package. अब हम स्वतंत्र हो चुके हैं कि लैंग पैकेज का सारे क्लास को तुम एक्सेस कर सकते हो, but it is default package, इसको आप इंपोर्ट कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, ठीक है। हाँ, अगर दूसरा कोई क्लास यूज करते दूसरे पैकेज में होता तो उस पैकेज को इंपोर्ट करना क्या हो जाता, मस्ट हो जाता। ओके, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे थे कि सिस्टम हमारा क्या है, क्लास है, और ये जावा डॉट लैंग पैकेज के अंदर है। आउट उसी का एक ऑब्जेक्ट है। आउट कहने का मतलब आउटपुट स्ट्रीम ऑब्जेक्ट, आउट होता है, इन होता है, ठीक है, इनपुट स्ट्रीम ऑब्जेक्ट होता है जो इनपुट के लिए यूज करते हैं, आउट को आउटपुट स्ट्रीम ऑब्जेक्ट के लिए यूज करते हैं, ठीक है। अभी आप ये समझोगे कि आउट हमारा क्या है, सिस्टम का एक इंस्टांस है, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट है। ओके, और आगे जब आप पढ़ेंगे तो ये प्रिंट स्ट्रीम का एक तरह से ऑब्जेक्ट हो जाता है। प्रिंट स्ट्रीम एक क्लास होता है, ठीक है, जो जावा डॉट आई ओ पैकेज में होता है, उसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। ओके, अभी आप फिलहाल ये जानो कि आउट हमारा आउटपुट स्ट्रीम ऑब्जेक्ट है जो सिस्टम क्लास का इंस्टांस है। इसी का एक मेथड है print L N. Print L N is a method, ठीक है। इसके थ्रू हम लोग मैसेज को क्या करते हैं, प्रिंट कराते हैं कंसोल पे। प्रिंट एल एन न्यू लाइन में प्रिंट होगा, प्रिंट एल एन के जगह पे प्रिंट यूज करोगे तो सेम लाइन में प्रिंट होगा। अगर प्रिंटफ भी यूज कर सकते हैं, सी स्टाइल यूज करोगे, उसमें टाइप स्पेसिफायर यूज करोगे तो प्रिंट मेथड होता है, प्रिंट एल एन मेथड होता है और प्रिंटफ भी होता है, जो सी स्टाइल्स तुम उसको यूज कर सकते हो। और यहाँ पर हमारा क्या है, एक मैसेज है, वेलकम टू जावा। तो जो हम लोग जावा, JAVA Program का मतलब एक्सप्लेनेशन है सिंपल, यानी आप समझ गए होंगे कि जावा में मेन मेथड में जो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन है वो उसका मीनिंग क्या है, ठीक है। सिस्टम डॉट आउट प्रिंटलन का मीनिंग क्या है, पैकेज का फिलहाल यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट है। ओके, नेक्स्ट क्लास में मैं, मैं बताऊंगा आपको कि क्या हमारे किसी भी जावा सोर्स फाइल में एक ही क्लास हो सकता है या मल्टीपल क्लास हो सकता है। अगर मल्टीपल क्लास हो सकता है तो मल्टीपल क्लास फाइल क्रिएट होंगे, क्योंकि तुम जानते हो कि JAVA Program को कंपाइल करने के बाद क्लास फाइल क्रिएट होता है, ठीक है। तो जब मल्टीपल क्लास होंगे तो कितने क्लास फाइल क्रिएट होगा, किसको मेन क्लास बोलेंगे, क्या प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते समय किसका नाम देते हैं, क्या किसी भी क्लास में ए, public class, multiple public class हो सकता है या नहीं, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.